हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए जो HVAC से रिलेटेड वीडियो लेके आए हैं, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे blow through difference between draw through AHU, यानी कि Blow Through AHU और Draw Through AHU के अंदर क्या डिफरेंस है, इसको हम कंप्लीट डिस्कस करेंगे। और अगर हम Blow Through AHU का यूज़ कर रहे हैं तो इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस, उसके साथ साथ Draw Through AHU अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि HVAC से रिलेटेड जो भी वीडियो अपलोड करें वो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। तो दोस्तों सबसे पहले हम इनके जो इनके अंदर मेन फ़र्क है वो मैं बता दूं। Blow Through AHU है ना जो, उसके अंदर क्या फ़र्क है मेन कि भाई आपने AHUs देखे होंगे, कुछ AHUs ऐसे होते हैं, ये आप देख रहे हैं, ये हमारी रिटर्न है, रिटर्न एयर है, ये फ्रेश एयर और ये फिल्टर सेक्शन है। फिल्टर सेक्शन के बाद किसी जगह पे आपका ब्लोअर लगा होता है पहले और किसी जगह पे आपकी कॉयल लगी होती है, यानी कि पहला सेक्शन आपका मिक्सिंग सेक्शन, फिर, फिर सेक्शन आता है आपका फिल्टर सेक्शन, और किसी AHU में आता है आपका पहले ब्लोअर सेक्शन, फिर आपकी कूलिंग सेक्शन। और किसी AHU में क्या होता है, सबसे पहले मिक्सिंग सेक्शन, सेक्शन, फिर आपका फिल्टर सेक्शन और फिर आपका कूलिंग सेक्शन, फिर आपका ब्लोअर सेक्शन। तो यही मेन डिफरेंस है कि भाई यहाँ पे आपका ब्लोअर पहले है, कूलिंग कॉइल बाद में है। यहाँ पे आपकी कूलिंग कॉइल पहले है और ब्लोअर आपका बाद में है। तो इसके, इसका एडवांटेजेस क्या है, अगर हम यानी कि Blow Through AHU का यूज़ कर रहे हैं और उसका ब्लोअर पहले लगा हुआ है और कूलिंग कॉइल बाद में है, तो इसका क्या एडवांटेजेस है और क्या डिसएडवांटेजेस है अगर हम ये वाला AHU use कर रहे हैं। और उसके बाद हम दोनों को बताएंगे कि आपको कौन सा AHU use करना चाहिए। तो सबसे पहले हम इसके एडवांटेजेस देख लेते हैं। इसके एडवांटेजेस में सबसे पहले जो मेन एडवांटेजेस है ना इस AHU का, वो ये है कि आपको पता है कि ये फिल्टर सेक्शन है, ये ब्लोअर है। अब ब्लोअर आपका रिटर्न एयर और मिक्सिंग एयर या फ्रेश एयर को सक्शन करेगा और ब्लोअर हैवी प्रेशर के साथ उस एयर को फॉरवर्ड करेगा, उस एयर को आगे कूलिंग कॉइल के ऊपर फेंकेगा, कूलिंग कॉइल के तरफ फॉरवर्ड करेगा। यानी कि आपकी एयर Blow Through जो AHU है उसके अंदर आपका ब्लोअर आपके कूलिंग कॉइल से एयर को हैवी प्रेशर के साथ क्रॉस करेगा। अब इसका एक एडवांटेज तो ये है कि आपको पता है कि कूलिंग कॉइल जो होती है इसकी ड्रेन होती है, यानी कि इसके कूलिंग कॉइल के नीचे की साइड पे ड्रेन पैन होता है। ड्रेन पैन के साथ आपकी यू ट्रैप ड्रेन। अब यू ट्रैप की वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं कि जो यू ट्रैप्स होते हैं ये कितनी किस्म के होते हैं और ये इनकी में हमें कौन से प्रॉपर ट्रैप यूज़ करना चाहिए, उसके ऊपर मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई हुई है, उस वीडियो को लाजमी देखें, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अभी हम डिस्कस कर रहे हैं कि भाई ब्लो थ्रो के जो इसके अंदर एडवांटेजेस हैं। तो जब आपका हैवी प्रेशर होगा ना तो आपकी ड्रेन आएगी प्लस प्लस यानी कि हाई साइड पे आपकी ड्रेन है। अब ड्रेन हाई साइड पे होने की क्या वजह है, अब आप देखते हैं इसका एडवांटेजेस क्या है। आपको पता है कि कूलिंग कॉइल का जब पानी आता है, जब कूलिंग कॉइल के अंदर कूलिंग कॉइल यानी कि चिल्ड वाटर गुजर होता है मौसम गर्मा में, जब आपका ठंडा पानी कूलिंग कॉइल से गुजरता है तो पानी आता है वो आपकी ड्रेन पैन के अंदर, ड्रेन ट्रैप के अंदर रुक जाता है, जिसकी वजह से आपकी स्मेल वगैरह ये वो आपके AHU में नहीं शामिल होती। अब होता क्या है कि जब सर्दियों का मौसम होता है तो आपको पता है कि ये हीटिंग कॉइल बन जाती है, इसके अंदर से हॉट वाटर गुजरता है। अब हॉट वाटर के ऊपर आपकी कंडेंसेशन नहीं आएगी, हॉट वाटर के ऊपर आपकी कंडेंसेशन नहीं आएगी। अब कर यानी कि पानी नहीं बनेगा, तो जब पानी नहीं होगा, कंडेंसेशन नहीं होगी, तो आपकी ड्रेन खाली हो जाएगी, जो आपकी यू ट्रैप है वो भी खाली हो जाएगा, वो भी खुश्क हो जाएगा, ठीक है, हीटिंग की वजह से, क्योंकि हीट आपकी AHU के अंदर काफ़ी ज़्यादा हीट होती है, तो जब वो पानी अगर ड्रेन के अंदर खड़ा होगा तो वो भी खुश्क हो जाएगा हीटिंग की वजह से। जब आपकी ड्रेन के अंदर यू ट्रैप के अंदर पानी ख़त्म हो जाएगा तो फिर अगर आप ये आप देख रहे हैं यहाँ पे एक प्रेशर बनेगा, यहाँ से एक प्रेशर बनेगा, वो उस ड्रेन के अंदर प्रेशर मारेगा, ना कि वहाँ से सक्शन करेगा, ठीक है। आपने इस चीज़ को रखना है कि ये आपके स्मेल आपके AHU में शामिल नहीं होने देगा, क्योंकि आपकी ड्रेन यहाँ पे हाई साइड पे है, प्लस प्लस साइड पे है, तो आपका यहाँ पे प्रेशर ज़्यादा है। जैसे ही आपका ब्लोअर आपके AHU के कॉइल के ऊपर हैवी प्रेशर एयर का देगा तो वो AHU की ड्रेन के अंदर भी, यहाँ पे अगर ड्रेन है यू ट्रैप, तो वो आपकी ड्रेन के अंदर भी पानी एयर फेंकेगा, ना कि वहाँ से सक्शन करेगा। तो ये एक एडवांटेजेस हो गया कि वो आपके स्मेल को आपकी सप्लाई एयर में मिक्स नहीं करेगा। सेकंड नंबर पे इसका जो बड़ा एडवांटेजेस है ना इस AHU का, अभी मैं एडवांटेजेस की बात कर रहा हूँ। आपको पता है कि AHU के साथ आपकी मोटर होती है, AHU के साथ आपकी मोटर होती है, तो मोटर के ऊपर एक फ़ैन लगा होता है, मोटर के ऊपर बैक साइड पे एक फ़ैन लगा होता है। वो फ़ैन किस मकसद के लिए लगा होता है? वो मोटर को ठंडा करने के लिए लगा होता है। AHU कोई भी मोटर होती है उसकी बैक साइड पे आप देखेंगे फ़ैन लगा होगा कि आपकी मोटर की हीट है वो आपकी मोटर की हीट से निकाल दे, यानी कि मोटर से निकाल दे। अब आपके आपने उसको कूल किया तो उसकी हीट कहाँ पे गई, वो आपकी रिटर्न में शामिल हो गई। आपकी जो मोटर की हीट होगी ना आपकी मोटर की हीट, क्योंकि AHU बंद है तो वो आपकी मोटर की हीट भी आपकी कूलिंग कॉइल से गुजरेगी तो उसकी भी हीट ट्रांसफ़र हो जाएगी, ना कि वो हीट आपकी डायरेक्ट सप्लाई में चली जाए। अब आपकी मोटर की हीट भी कूलिंग कॉइल से गुजर के वो भी चेंज होगी, वो भी कूलिंग में होगी। तो ये भी एक एडवांटेज है कि आपकी मोटर की हीट आपकी डायरेक्ट सर्व्ड एरिया में नहीं गई, ठीक है। ये चीज़ है, एक मेन चीज़ है इसकी। अब उसके बाद आते हैं इसके जो यही दो इसके एडवांटेजेस हैं, इसके डिसएडवांटेजेस ज़्यादा हैं। अब डिसएडवांटेजेस क्या हैं, आपको पता है कि हम जो जब आप इस कूलिंग कॉइल के ऊपर जब आप इसमें से चिल्ड वाटर गुजारेंगे तो जब आप इस कॉइल में से चिल्ड वाटर गुजर होगा, कूलिंग कॉइल की चिल्ड वाटर गुजर रहा होगा इसके ट्यूबों के अंदर से, तो इसके अंदर मॉइस्चर आएगा। तो जब आप पानी को आप अपने हाथ पे रखेंगे, आप उसको फूंक मारेंगे, तो वो आपकी फूंक की मदद से, हैवी प्रेशर की मदद से वो जो ड्रॉप्स की सूरत में उड़ जाएगा। तो सेम यही होगा, आपकी कूलिंग कॉइल की कॉइल्स के ऊपर पानी होगा, नमी होगी, जब आपका हैवी प्रेशर उसको लगेगा तो हैवी प्रेशर लगने की मदद से, लगने की वजह से वो जो कूलिंग कॉइल के ऊपर कंडेंसेशन का वाटर होगा वो आपकी एयर के साथ मिक्स हो जाएगा ड्रॉप्स की सूरत में। ड्रॉप्स की सूरत में मैं कह रहा हूं, इस चीज के ऊपर आपने गौर करना है। ड्रॉप्स की सूरत में वो आपके साथ एयर में वो डक्ट में गिरेगा, डक्ट डैमेज होगी, उसके बाद आपकी हवा के अंदर बहुत ज़्यादा नमी हो जाएगी ड्रॉप्स की सूरत में। तो ये एक डिसएडवांटेजेस है, बड़ा डिसएडवांटेजेस है जो आपके। अब इस मकसद के लिए फिर जहां पे ये ब्लो थ्रो एच यूज करते हैं ना, उन्होंने इसका हल क्या निकाला कि वो डिफरेंस बढ़ा देते हैं AHU का, ब्लोअर थोड़ा का, काफ़ी ज़्यादा पीछे कर देते हैं ताकि ये जो थ्रो है ये बिल्कुल डायरेक्ट ना लगे जाके आपकी कूलिंग कॉइल के ऊपर। तो इसका डिफरेंस बढ़ा देते हैं ब्लोअर का और कूलिंग कॉइल का। तो जाहिर सी बात है इसमें यह भी एक डिसएडवांटेज है, अगर आपका डिफरेंस बढ़ेगा तो AHU की लेंथ बढ़ाना पड़ेगी, ये भी एक कॉस्ट है, हाई कॉस्ट वर्क है। और AHU की अगर साइज बढ़ेगा तो इसके फाउंडेशन बढ़ेंगे, जहां पे आपने इसको रखना है वो रूम बड़ा बनाना पड़ेगा, तो इसके साथ साथ ये हैवी कॉस्ट की तरफ ही जाएगा। इसलिए इस AHU को प्रेफर किया जाता है बनिस्बत इस AHU के। तो ये बेसिकली दो बड़े डिसएडवांटेजेस आप कह सकते हैं जिसकी वजह से ब्लो थ्रो AHU को प्रेफर नहीं किया जाता, इस AHU को Draw Through AHU को प्रेफर किया जाता है। अब इसके इसके अंदर क्या एडवांटेजेस हैं और डिसएडवांटेजेस का फर्क मैंने आपको बता दिया कि इसके अंदर कूलिंग कॉइल पहले आती है, ब्लोअर आपका बाद में आता है। यानी कि Draw Through AHU कौन से होते हैं, ऐसे AHU जिनकी कूलिंग कॉइल आपकी ब्लोअर से पहले है, फिल्टर सेक्शन के बाद आपकी कूलिंग कॉइल है, कूलिंग कॉइल के बाद आपका ब्लोअर है। तो ये सीक्वेंस होता है, यानी कि ब्लो थ्रो AHU में आपका सीक्वेंस ये है, filter section, blower section, cooling section. फिर यहां पे Draw Through AHU में फिल्टर सेक्शन, कूलिंग सेक्शन और ब्लोअर सेक्शन, ये आपने गौर करना है। अब यहां पे क्या बड़ा एडवांटेजेस है हमें इसके अंदर, ये जो AHU है ना, हम इस AHU को कहते हैं temperature plus humidity control AHU। यानी कि इस AHU में हम हवा में से आपके टेम्परेचर को तो, हवा के टेम्परेचर को तो कंट्रोल करते हैं, प्लस आपकी ह्यूमिडिटी भी कंट्रोल करता है ये AHU। वो किस तरीके से करता है? वो इस तरीके से करता है, अगर आप ये AHU कूल कर रहे हैं, AHU यूज़ कर रहे हैं ड्रा थ्रो, तो इसके अंदर क्या होता है कि आपकी कूलिंग कॉइल के ऊपर अगर नमी आएगी, मॉइस्चर आएगा, तो यहाँ पे सक्शन है, सक्शन साइड का प्रेशर आपकी जो रिटर्न एयर आएगी वो कूलिंग कॉइल से स्मूथली गुजरेगी, ना कि वो अपने अंदर ड्रॉप्स को सक्शन करेगी। जब वो स्मूथली गुजरेगी तो हवा में जो नमी की मिकदार कम होगी ना, वो आपकी कूलिंग कॉइल से वो पूरी हो जाएगी। तो ये बड़ा एडवांटेजेस है इस AHU का, Draw Through AHU का, कि इसके अंदर आपको, इसको आप कह सकते हैं temperature plus humidity control AHU। Second number पे भाई जाहिर सी बात है, मैंने आपको बताया था कि इसको वो ड्रॉप्स ख़त्म करने के लिए इसकी साइज़ बढ़ाया जाता है, तो इसका साइज़ जितना मर्जी आप छोटा रख सकते हैं Draw Through AHU का। इसके अंदर आप यानी कि इसका साइज़ भी छोटा, ये आपको लो कॉस्ट में मिलेगा, ये आपको कम पैसों में मिलेगा ये AHU। उसके बाद इसका भी एडवांट डिसएडवांटेजेस है। वो कौन सा डिसएडवांटेजेस है? वो यही कि भाई इसका ट्रैप आपका नेगेटिव नेगेटिव साइड पे है, यानी कि Draw Through AHU का जो यू ट्रैप है ना वो आपका नेगेटिव साइड पे है। नेगेटिव साइड से मुराद आप सिंपल ले लें कि सक्शन साइड पे है। सिंपल से वर्ड में कि यानी कि आपका ट्रैप सक्शन साइड पे आएगा। अब सक्शन साइड पे यहाँ पे आपका ट्रैप लगा हुआ है ड्रेन पैन के साथ, तो जैसे ही आपका ब्लोअर चलेगा, अगर आपकी कूलिंग कॉइल कूलिंग कॉइल आपकी हीटिंग कॉइल है, यानी कि वो उसके अंदर से हॉट वाटर गुजर रहा है, तो इसके अंदर मॉइस्चर है ही नहीं, कॉइल के ऊपर मॉइस्चर है ही नहीं, ड्रेन भी आपकी खुश्क हो गई क्योंकि उसके अंदर पानी गया ही नहीं, आपने सर्दियों में चलाया हुआ है ना हीटिंग पे, तो उसके अंदर आपका पानी गया ही नहीं। जब पानी गया ही नहीं उस ट्रैप के अंदर, तो फिर वो आपकी सक्शन करेगा आपकी ड्रेन लाइन से। तो इसका जो हल है ना, अगर आप स्मेल से बचना चाहते हैं तो इसका यही हल है कि जो आप ड्रेन यूज़ कर रहे हैं ना, ड्रेन ड्रेन लाइन यूज़ करते हैं, जहाँ पे आप उस ड्रेन को फेंकते हैं ना, वो सीवरेज की लाइनों में ना AHU की ड्रेन को फेंके, वो आप किसी ओपन जगह पे फेंके जहाँ से अगर कल को आपकी ड्रेन खाली हो भी जाती है तो वो स्मेल सक ना करे, वो फ्रेश एयर टाइप एयर हो जाए कि वहाँ से आपकी सक्शन हो, जो वो आपकी एयर सिंपल एयर हो, ना कि सीवरेज की लाइनों से या डिफरेंट स्मेल वाली जगह से या ड्रेन पॉइंट से, ऐसी जगह पे जो आपकी स्मेल का इशू बने या डिफरेंट चीज़ों का इशू बने। तो यही दो इसके अंदर बड़ा डिसएडवांटेज है यू ट्रैप का। तो इसका हल यही है कि भैया आप किसी ऐसी जगह पे ड्रेन पॉइंट को खाली ओपन करें जहां पे आपकी स्मेल वगैरह ना हो। तो दोस्तों ये दो डिफरेंस यानी कि मेन डिफरेंस है Blow Through AHU के और Draw Through AHU के। तो दोस्तों इस तरह की मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और HVAC से रिलेटेड जो भी वीडियो अपलोड करें वो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाता है। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह कोई नए टॉपिक के साथ।